यह दवाव जो है आपके उपर के जो मंत्री बैठे उनकी दवाव के बिज़े स्थोड़ दिया विचारेगा यह तो मंत्री का नाम ले किस मंत्री ने दवाव दिया उस मंत्री को यह सामने करे अगर कोई मंत्री नहीं है तो फिर इश्रिके की बाद वाईया आउस्वे नहीं करने जाई ऐसे मादक पदार्थ की तसक्री करने वाले लोगों को कंट्रोल करने के लिए को काम ठीक किया है और उसको ये विद्वंस कहते हैं इसका मतलब पहले हमको ये पुछना पड़ेगा ये उधर है कि इधर है न्यू दुर्गा ज्वेलर सिर्सा खारिया वाले प्रभुजी सोनी वा पीली मंदोरी वाले सज्जन सोनी का भारत सरकार द्वारा मानेता प्राप्त मशूर हॉल मार्क ज्वेली शोरूम नियू दुर्गा ज्वेलेस परशुराम चौक सिर्सा अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें 9813932001 या 9466697217 मंत्री जी जी विज सब नहीं है एक बजर बार देखने हैं नेक्स्ट श्री दूराराम जी 190 अभी आए तब लगे लगेगा अभी आ एक मंत्री जी आ रहे है एक मंट आ जाएगा नाए नाए को यसी बात नहीं है मान नहीं है देख जी कोई अमर्जनसी भी हो सकती है मान आपके माद्दम से वारे समानित विदाय को बताना चाहूंगा श्री मान जी मान बेगा बैट जाएगा पर जाएगा आपको अंसर मिलेगा आपको जिरूर मिलेगा प्यार करवाज जा रहा है आपको अंसर मिलेगा अभी कोई अमर्जनसी भी हो सकती है किसी भी मेंबर को हो सकती है किसी भी सरसको सकती है आने को इसमी होग चाहिए कнच जी बढ़ाना पड़ indicating इन तरीका क्या आप आंसर जाहिए दो अध्यक्षमद है अध्यक्षमद है मैं दे ऑलग argue मैं उतर दे रहा हूं ऑतर दे रहा हूं मैं ब्यावपन मैं उत्तर दे रहूँ बैठी अद्धिक्ष मौद है ये बात ठीक है कि जो मादक पदार्थ हैं उनकी तस्क्री करने वाले हमारे विजसाब आ गया है मैं एक पंग्ती दो बोलूँगा पर बाद मैं ठीक से उत्तर देंगे उनकी जो तस्क्री करने वाले ऐसे जो जुड़े हुए लोग हैं बाकाइदा कानूनन जो जो उनके खिलाफ कारवाई हो सकती थी वो हमने सब चिन्नित कराई है और जो इलीगल ऐसी बिल्डिंग्स बनाई हुई थी उनको हमने तोड़ा है इसको स्विकारम करते हैं लेकर मेर हमारे प्रशन करता विधायक साथी से एक प्रशन है मैं प्रशन का प्रशन कर रहा हूँ इन्हों आगे लिखा है कि मकानों के विध्वन्स की कारवाई अगर इसको ये विध्वन्स की कारवाई मानते हैं तो इसका मतलब है कि इन्होंने पहले बता दिया कि इसको गलत मानत क्या ये इस बात का जवाब देंगे कि हमने कारवाई जो की है ऐसे मादक पदार की तसक्री करने वाले लोगों को कंट्रोल करने के लिए को काम ठीक किया है और उसको ये विद्वंस कहते हैं इसका मतलब पहले हमको ये पुछना पड़ेगा ये उधर है कि इधर है ये कि इध अजेक्ष बोता है जैसा कि मुख्या मंतरी जी ने अभी बताया कि क्रिमिनल्स और ड्रग तसक्री करने वालों को नकेल कसने के लिए है और जो उन्होंने गल्द तरिक्के से पैसा कमाकर संपतियां बनाई है उनके उपर कारवई की जा रही है हम संबंदित विभाग को सारा डेटा देते हैं कि इतने केसी हैं इसके खिलाब और इतने वो हैं टोटल 178 संपतियों पर बुर्डोजर चला है सब जिसमें से 72 रिलेटिट टु मादक पतार्थों से है और मैं समझता हूं कि किसी भी कनून बसंद विक कि को इस पर इतराज नहीं करना चाहिए इसकी सराना करनी चाहिए आपके संग्यान में भी अगर कोई होगा आप हमें सुचना दें हम कारवई करेंगे क्योंकि हम परदेश से ड्रग तसकरी गुंडागर्दी शराब माफियास हम इन सब पर नकेल लगाना चाहते हैं और कि हर्याने में ठट पड़देगे हैं इनके होंसले टूटे हैं और हर्याना छोड छोड़कर ये लोग भाग रहे हैं और मैं संकोच नहीं करूंगा अगर ऐसे ओर भी केस हमारे सामने आएंगे तो सरकार कारवई करने में एक बार भी नहीं हिचकेगी जरूर कारवई करेग अगर जा तो बदमाशी छोड़ दो और जा हर्याना छोड़ दो हम किसी को भी अपने परदेश में ये गुंडा गर्दी और बदमाशी नहीं करने देंगे और उसके लिए हम और कनून भी ला रहे हैं जल्दी हम विदान सवा में जा ओर्डिनेंस के माद्यम से हमने उसको सारा क्लियर कर दिया हर कोका का हम वो भी ला रहे हैं क्योंकि हम चाहते हैं कि परदेश के लोग अमन और शांती से रहे कोई भी देश या पर्देश तबी तरक्की करता है अगर वहाँ बर अमन और शांती है और अमन और शांती बनाने के लिए जो भी कदम उठाने पड़ेंगे वो हम उठाएंगे सब्सक्राइब एक मिन बैठी ये पहले उनका क्वेश्चन है मुख्यमंत्री जी जबाब दे रहे थे और मुख्यमंत्री जी कह रहे थे कि मैंने सवयं उसमें ये जोड़ दिया आगे कि जिन लोगों के मकान तोड़े या जिनके खिलाफ कारवाई एक रहे न originका मिजे मौख्यमंत्री जी इस मामले में अगर सबसे ज्यादा को ले करके खास करके नशाद तसक्री नसेस्टे जुड़े वे मामले को अगर किसी ने उठाने का काम किया तो मैंने क्यार सबूत के साथ किया सबूत के साथ आपके सामने सारी बात ने रखी लेकिन अब तक उनके उपर कोई कारवाई नहीं है तुम्हारी सदसे मौदा की सरा अगली जान कारी जोगा आपसे लेना चाहता हूँ सबसे ज़्यादा इस इशू को किसी ने यहां रेज किया तो मैंने किया है और आपकी सरकार ने कभी उसको सीरियसली नहीं लिया अगली सुन लिए और मेरा जो इसमें क्वेस्टिन है जो चीज में आपसे जानना चाहता हूं मंत्री मोजय केवल एक है कि नशाद तशकरी के अ क्या आप सामुएक प्रिवार की संपत्ति को नस्ट कर देऊगे हैं नहीं सामुएक को तोड़ देऊगे सोर्स आफ इंकम क्या है नहीं नहीं मैं यह पूछ रहूं कि अगर कोई एक व्यक्ति घल्ट है घर में और उसके घर के दस सदशे दूसरे हैं उस घर में रह रहे हैं तो क्या आप उन दसकों भी साथ की साथ उजाड़ जाड़े हैं आप हाँ या ना में जवाब दियो अभी देंगे मैं अपने वर्ट्स को ठीक तरीके से बोलिए गलत नहीं गलत नहीं गलत बोला है एक दम सही बोला है क्या बोला है कि करद बाला लें आप बिल्कुल बेनाठी की लावेट है ने ऐसे अि पूछा रहा है आप सब्सक्रियर तो बदेगे कर support agree कर दे को देखलें आप सुप्लिमेंटरी का एक्शन का तो नोग को भी साथ रगड़ देंगे हम उनको भी नहीं छोड़ेंगे मैं जवाब देता हूँ देखिए दोशी कौन है और उस दोश के भागीदारी कौन बात में बनता है ये कानून सम्मत बात है एक व्यक्ति अवैद तरीके से कोई अपनी कमाई करता है उस कमाई में दसलों को शामिल करता है और उसके अंदर अगर कोई उसी कमाई के कान से उसकी संपति बनती है उस दोश के कान से अगर वो किसी और के नाम भी कर देता है किसी की सहभागिता भी हो जाती है तो बरावर के दोशी होंगे और वो संपत्ती अगर उसकी कमाई से बनी हुई है कानून से दबात है उसको तोड़ने में फिर दस लोगों का और भी साथ होगा हमें कोई अतराज नहीं है कोई उसमें अपत्ती नहीं है पहले समाज के अंदर ये वातावन बनाना पड़ेगा कि अपरादी कोई घोर अपरादी है उसके परिवार के लोग भी अगर उसको साथ छोड़ना शुरू करेंगे तब ही अपराद के उपर कंट्रोल होगा वरना अगर साथ देने वाले अपरादी हो का साथ देंगे उनको हमको साथ लपेटना पड़ेगा ये कानून से दबात है कोई वकील आगे बता देंगे पिकर सर मुक्यमेंटरी जी ने फिर वोई बात दुराई है आप सेकेंड सेप्लिमेंटरी है मैं भाचन सुने नहीं है करना कि सप्लिमेंटरी का जवाब चाहिए मैं ने यह पूछा था हाउस के अंदर कि किसी एक व्यक्ति ने गलत काम किया उसके घर के लोगों ने उसको बेदकल कर दिया क्या उस परिवार का मकान आपकी सरकार तोड़ेगी जिसको बेदखल कर रखा है क्या उसका मकान भी आप जाकर के तोड़ देगे देखिए अगर ऐसी कोई गठना आपके पासा सरकार के ज्यान में लाईए आप किसी की बात सुन नी रहे हो सरकार ने आपको जवाब दे दिया ऐसे बहुत सी सिकायते हैं जिनके उपर लोगों के बड़े बड़ाए मकान जिनका उस तसक्री से कोई सम्मन दिया है कोई डिटेल है तो आप तोड़ लिये गए कोई आपके बात सुन ले मैं ने आपके एस पी सरसा के पास गंगा गाम के एक आदमी के मकान को तोड़ने का डोटीज दे दिया मेरे पास पुरे गाम के लोग कठे होकर कहर उन्हों आकर के का कि ये मकान जिस आदमी का है ये आदमी आज तक कभी इसके खिलाब कोई अफाई यार नहीं है कभी ये नशे के मामले में समलत नहीं है मेरे पुरोस का गाम है मैंने एस पी को टेली फोन करके ये बात कही कि एस पी साथ आप पहले इसकी जानकारी ले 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 फिर ये नोटिस जो है इस पर कारवाई करें एस पी ने वकाइदा तोर पे उस नोटिस के उपर पता कराया मैंने उसकी जो वेक्ति जिसका मकान था मैंने उसको का भी कोई तेरे मकान था सबूत तेरे पास है वो करने लगा मेरे पास मेरी फड़ है इसकी जो है गिर्दावरी है तो मैं वह ले कागज दे करके तू एस्पी के पास चिला जा और जाकर के एस्पी को दिखा दे पूरी पंचायत जाकर के एस्पी को सारे कागजात दे जाकर के दिखाकर किया इसके बा तो आपके पास ऐसा एक पर एक पर जड़ा आपको यदर आपके पास अब इस तड़े यह कि आप मंत्री को बैठे हो एक मिट सुनिए अब अपनी नौट वी रिकार्डडड नौट वी रिकार्डडड अभी मानिस दस्गन कोई बात नहीं मैं आपको जिरुआ और में दे दूँगा आपको इसमें स्रीकर सर्ड मैं एक मिनट कहना चाहूंगा हाँ उसका समय है बहुत देर से मैं अने इस बात पर दूबबा मैं उसने उस पर चर्चा हो रही है यह तो मंत्री का नाम ले किस मंत्री ने दवाव दिया उस मंत्री को यहां सामने करें अगर कोई मंत्री नहीं है तो प्रिस्री के की बात वाया था आउस में नहीं करने जाई नहीं नहीं अब वो नहीं समय हो गया नहीं उनको पहले क। पहले क्वेच्चन उनका था पहले क। समाप्थ होता है